नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि CTD टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है CTD टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और CTD टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि CTD टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में CTD टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है CTD टैबलेट का उप्योग ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए और शरीर में सूजन को कम करने के लिए क दोखिम अधिक हो जाता है। शरीर में लिवर, किड्नी और दिल से संबंधित बीमारियां होने की वज़ा से पैरो या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। इसलिए सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्टर CTD टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। CTD टैबलेट दायूरेटिक ड्रग क्लास की दवा है। दायूरेटिक दवाईयां शरीर से एक्स्ट्रा फ्लूइड को बाहर निकालती है। CTD टैबलेट को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है। इसलिए डॉक्टर CTD टैबलेट को उन लोगों को भी लेने की सला दे सकते हैं। जिन व्यक्तियों को कोई किड्नी से संबंधित समस्या है। या जिन लोगों की किड्नी अच्छी तरह से काम नहीं करती है। CTD एक ब्रैंड नेम है। CTD टैबलेट के अंदर सॉल्ट संदा रहा है। तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि CTD टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में CTD टैबलेट की वज़से कोई सीरियस साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकि CTD tablet की वजह से नीन अधिक आना, पेट में बेचनी, दस्त और शरीर में कमजोरी हो सकती है. CTD tablet की वजह से शरीर में पानी की कमी हो सकती है. और शरीर में electrolytes का संतुलन बिगर सकता है. Electrolytes जैसे sodium, potassium और calcium का संतुलन बिगर सकता है. अगर आपको CTD tablet को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मासपेशियों में एथन, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और मुँ में सुखापन होता है. तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. CTD tablet की वजह से शरीर में पानी क कमी बहुत ज्यादा हो सकती है. शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा होने पर किड्नी की कार्यप्रणाली बिगर सकती है. इसके अलावा CTD tablet की वजह से ब्लड प्रेशर कम हो सकता है. अब हम डिसकस करेंगे कि CTD tablet को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए. और क CTD tablet को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है. अगर आप CTD tablet को शाम के समय लेते हैं, तो आपको रात के समय बार-बार पेशाब के लिए जाना पड़ सकता है. अगर किसी व्यक्ति को पेशाब नहीं आ रहा है, या जिन व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने क वज़से पेशाब कमा रहा है. ऐसे व्यक्तियों के लिए CTD tablet का सेवन करना recommended नहीं है, और ऐसे व्यक्तियों को डॉक्तर की सला के बिना CTD tablet को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि CTD tablet को कैसे लेना recommended होता है. CTD tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है. ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर CTD tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते हैं. CTD tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलद-अलग हो सकती है. इसलिए आपको CTD tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना CTD tablet को नहीं लेना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं CTD tablet को ले सकती है या नहीं. प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए CTD tablet का सेवन करना recommended नहीं है. इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को CTD tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट मह महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को CTD टैबलेट को नहीं लेना चाहिए।